देख सकते हैं कुछ इस तरीके होगा तो और उसके बाद जो है फिटेंगे।
ये
टॉर्क है वो किसमें जो हमारा फिलर गियर जो है इसमें अब डबल में उसको मेंट होता है।
से लेकर ज़ीरो पॉइंट फिर होता है।
टाइमिंग जो है पूरी कम जो है कुछ टॉप वाला हिस्सा वैल्यू जो है से लेके जो तरीके से जो है लाइनर तो आप लाइनर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है लाइनर आपको देखने को मिलेगा।
तो अब देख सकते हैं मैं एक चीज़ दिक्कत उसके।
इसमें जो है नीचे वाले हिस्से में जो है दो ओरिंग लगेंगी। तो आपको मैं लाइनर दिखाई दे रहा हूँ, लाइनर में डी ओरिंग बोलते हैं इसे। डी प्रकार की ओरिंग होगी, ऊपर का हिस्सा गोल होगा और नीचे का हिस्सा प्लेन होगा, यानी जैसे डी प्रकार होता है वैसे डी ओरिंग इसे बोलते हैं। तो ओरिंग को कुछ इस तरीके से जो है हम बैठा लेंगे, आप देख सकते हैं। ओरिंग अगर गलत बैठ गई तो एक रीज़न ये भी होगा तो इंजन ऑयल में जो है पानी मिक्स होना की शिकायत स्टार्ट हो जाएगी। इंजन ऑयल में पानी मिक्स होने की शिकायत स्टार्ट हो जाएगी। तो हमें जो डी ओरिंग है वो काफ़ी अच्छे से बैठानी है। तो पहली ओरिंग हमारी बैठ चुकी है और दूसरी ओरिंग मैं दिखा देता हूँ डी ओरिंग इसे क्यों बोलते हैं। ये देखो नीचे वाला हिस्सा जो अंदर जो बैठेगा वो प्लेन है, ऊपर वाला हिस्सा जो है गोल है। तो जो प्लेन वाला हिस्सा है वो अंदर की तरफ बैठेगा और जो उभरा हुआ हिस्सा है गोल वाला हिस्सा वो बाहर की तरफ रहेगा। तो कुछ इस तरीके से जो है ओरिंग हमें बैठाना है, आप देख सकते हैं। स्क्रू ड्राइवर की मदद से या पतले पेचकस की मदद से जो है कुछ इस तरीके से जो है ओरिंग हमें बैठा लेनी है। अगर और हाँ, ये ज़्यादा ओरिंग हमें खींच के भी नहीं रखना है, नहीं तो लाइनर बैठाते समय जो है ये अगर थोड़ी सी भी डैमेज हो गई तो पूरी मेहनत पे पानी फिर जाएगा। तो हमें हमें ये ओरिंग और लाइनर फिट करते समय बहुत सी चीज़ें ध्यान देनी है। तो हमारी जो है ओरिंग बैठ चुकी है, एक बार हम रीचेक कर लेंगे। रीचेक ये इसलिए कर लेंगे कहीं ओरिंग मतलब जो डी ओरिंग है, जो प्लेन वाला हिस्सा ऊपर तो नहीं है, जो हल्का गोल वाला हिस्सा वो नीचे तो नहीं, ऐसा हम चेक कर लेंगे। तो एक बार लाइनर को हम अच्छे से जो है इस तरीके से कुछ देख लेंगे। तो हमारा जो लाइनर है ये पूरा कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और अब लाइनर की बारी है ब्लॉक के अंदर फिट करने की। तो हमारे लाइनर की ओरिंगों में जो है हल्का हल्का ऑयल लगा लेंगे। ऑयल कैन की मदद से जो है हल्का हल्का ऑयल का छिड़काव कर लेंगे। उसके बाद हाथ से जो है चारों तरफ जो है इसे फैला देंगे अच्छे से। उसके बाद लाइनर कुछ इस तरीके से जो है हम इसको अंदर डालेंगे। हम हाथ की मदद से जो है इस लाइनर को बराबर ले लेंगे, बराबर पोजीशन पे। फिर उसके बाद जो है एसएमटी की मदद से जो है इसे लाइनर को जो है अच्छे से नीचे की तरफ जो है प्रेस कर देंगे। कुछ इस तरीके से, जिस तरीके से आप वीडियो में देख रहे हैं, कुछ इस तरीके से जो है लाइनर को प्रेस कर देंगे। तो हमारा लाइनर जो है वो अच्छी तरीके से जो है बैठ चुका है, आप देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से जो है लाइनर जो है इसका बैठ चुका है।
अब बारी है सेकंड लाइनर की। तो सबसे लास्ट वाला लाइनर जो है हम कुछ इस तरीके से जो है उसको भी फिट कर लेंगे, जैसे कि पहला वाला लाइनर को जो हम लोगों ने प्रेस किया एस एम टी द्वारा, और सेकंड लाइनर को भी इसी तरीके से जो है हम डाल लेंगे। तो एस एम टी की मदद से कुछ इस तरीके से जो है लाइनर जो है हम अच्छे से प्रेस कर लेंगे। एस एम टी से क्या है ना, मतलब एक जगह फिक्स चोट पड़ती है तो चारों तरफ जो है बराबर जो है चोट लगती है, तो आराम से इजी काम हो जाता है स्पेशल टूल की मदद से। तो हमारे लाइनर जो है वो बैठ चुके हैं, आप देख सकते हैं चारों जो है लाइनर हमारे सेट हो चुके हैं कुछ इस तरीके से, जिसमें से एक ही लाइनर जो है नया है, बाकी जो है पुराने हैं। तो हम एक बार हैमरिंग की मदद से जो है उसको एक बार सेट कर लेंगे। कोई लाइनर ज़्यादा उभरा तो नहीं है, सबको बराबर ले लेंगे और उसके बाद लाइनर प्रोजेक्शन चेक कर लेंगे। तो इसकी जो हाइट होती है zero point zero two M M से लेकर zero point one M M तक। अगर ये हाइट ज़्यादा होती है तो गाड़ी में white smoke black smoke mixes करके आएगा। तो एक बारी मैं फिर से आपको बता दे रहा हूँ, zero point zero two M M से लेकर zero point one M M तक जो है इसका जो है हाइट होता है। तो इस चीज़ का हमें विशेष ध्यान देना है। अगर ये हाइट ज़्यादा है, zero point one M M से ज़्यादा आ रही है तो इसको सेट करना है, अन्यथा ऐसे नहीं काम करना।